औद्योगिक सूक्ष्मजीव विज्ञान में दो प्रकार के उत्पादों का निर्माण होता है। पहला प्रकार, एक, स्वयं सूक्ष्म जैविक कोशिकाएँ या सूक्ष्म जैविक बायोमास। उदाहरण के लिए यीस्ट, जो खास खाद्य पदार्थों के लिए और बेकिंग के लिए इस्तेमाल होता है, और लैक्टोबैसिलस, जिसका इस्तेमाल प्रोबायोटिक उत्पादों के लिए और जैविक खाद निर्माण के लिए होता है। दो, सूक्ष्म जैविक कोशिकाओं द्वारा निर्माण किए जाने वाले पदार्थ। एक, जैसे प्रतिजैविक प्रकीर्ण्व, विटामिन, अमीनो अम्ल, मद्यजन्य पेय प्रकार। अब हम इन पदार्थों के बारे में सविस्तर बात करेंगे। एक, प्रतिजैविक। ये पदार्थ उन सूक्ष्म जीवों द्वारा तैयार किए जाते हैं जो अन्य सूक्ष्म जीवों को मारते हैं या फिर उनका विकास रोकते हैं। पेनिसिलिन और टेट्रासाइक्लिन दो ऐसे आम प्रतिजैविक हैं जो सूक्ष्म जैविक किण्वन प्रक्रिया द्वारा तैयार किए जाते हैं और जिनका बड़े पैमाने में दवाइयों के रूप में और पशु चिकित्सा में उपयोग किया जाता है। पेनिसिलिन ये प्रतिजैविक पेनिसिलियम क्राइसोजेनियम ये कवक से निर्मित होता है। किण्वन प्रक्रिया और अन्य रासायनिक प्रक्रियाओं द्वारा निर्मित अर्धकृत्रिम पेनिसिलिन्स ही वैद्यकीय दृष्टि से उपयोगी पेनिसिलिन है। ज्यादातर डॉक्टर जिस दवाई का उपयोग करने के लिए कहते हैं वो एम्पीसिलिन अर्धकृत्रिम पेनिसिलिन का उत्तम उदाहरण है। टेट्रासाइक्लिन का जैव संश्लेषण करने के लिए स्ट्रेप्टोमाइसिन स्पीसीज की आवश्यकता होती है। दो, जीवन सत्व और अमीनो अम्ल। मानव खाद्य और प्राणियों के खाद्य में खाद्य पूरक के रूप में जीवन सत्वों का उपयोग किया जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व और राइबोफ्लेविन ये दो महत्वपूर्ण जीवन सत्व हैं जो सूक्ष्म जैविक किण्वन प्रक्रिया द्वारा निर्मित होते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व के व्यावसायिक रूप से बड़े पैमाने पर निर्माण करने हेतु प्रोपियोनीबैक्टीरियम और सूडोमोनास इन दो महत्वपूर्ण बैक्टीरियल जातियां उपयुक्त होती हैं। राइबोफ्लेविन अर्थात विटामिन बी ट्वेल्व के सूक्ष्म जैविक निर्माण के लिए अशबया गॉसिपी इस जीव का उपयोग होता है। तीन, अमीनो अम्ल। ये खाद्य, प्राणी और कृषि उद्योग व्यवसायों में एक पूरक या योगज के रूप में और पौष्टिक औषधीय उद्योग व्यवसाय में खाद्य पूरक के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। सबसे महत्वपूर्ण व्यावसायिक अमीनो एसिड है मोनोसोडियम ग्लूटामेट, जिसे आमतौर पर एमएसजी कहा जाता है। इसका इस्तेमाल स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है। और एक आवश्यक अमीनो एसिड लाइसिन, जो मानव और पालतू जानवरों के लिए एक महत्वपूर्ण अमीनो एसिड माना गया है।
औद्योगिक स्तर पर इन दोनों अमल एसिड के उत्पादन में कोरिनीबैक्टीरियम ग्लूटामिकम इस बैक्टीरिया का उपयोग किया जाता है। सूक्ष्म जैविक पद्धति से निर्माण किया गया और एक महत्वपूर्ण अमीनो एसिड है एस्पर्टिक एसिड। एस्पर्टिक एसिड जिसका इस्तेमाल कृत्रिम तरीके से मीठा तैयार करने वाले एस्पार्टेम इस पदार्थ में होता है। ये पदार्थ डाइट के लिए उपयुक्त शीतपेयों के लिए, कम कैलोरी वाले खाद्य पदार्थों के लिए और चीनी विरहित पदार्थों में इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए जिन सूक्ष्म जीवों का उपयोग होता है वे हैं बेसिलस स्पीसीज और ई कोली।